हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात करेंगे आजकी इस coorde में भारत में धार्मिक सुतंटा की बारि में हम तो इसमें हमलोग देखेंगे कि आकर ये आपका भी चर्चा में क्यों है और जो आपकी रेपोर्ट आई हुई है धार्मिक सुतंता से समझे उस रेपोर्ट पर भी हम लोग देखेंगे चर्चा करेंगे रिपोर्ट द्वारा निर्दिष्ट कारण क्या है उन्हें देखने के भारत में धार्मिक सुतन्ता क्या है उस पर भी हम चर्चा कर लेंगे और जो आपकी रिपोर्ट के निर्षकर से उनका भी हम लोग बिसलिसन कर लेंगे अमेरिका के अंतराष्टिय धार्मिक सुतन्ता आयो ने अपनी 2020 की रिपोर्ट में भारत को विसेश चिन्ता के देश कदर्जा दिया रहे अमेरिका के अंतराष्टिय धार्मिक सुतन्ता आयो ने अपनी 2020 की रिपोर्ट में भारत को विसेश चिन्ता के देश कदर्जा दिया है रिपोर्ट के बारे में हम लोग बात करें तो अमेरिका के अंतराष्टी है धार्मिक सुतंतायो यू एस सी आई आरेप ने अपनी 2020 की रिपोर्ट में भारत को विशेश चिंदा के देश का दर्जा दिया है संगीय सरकार रायो सलाहकार निकाय द्वारा वॉसंट्टन में जारी की गई रिपोर्ट ने भारत को चीन वत्तर कोरिया साउडिय अरव और पाकिस्तान सहिद देशों के साथ रखा है भारत को पिछली वर्स की सूची में टीयर टू देश के रूम में वर्गी कित किया गया 2004 के बाद इस पहली बारई ज où भाडत को इस सैनी में रखा गया है किस सै망ी में बिसेश चिंदा के देश की सादी में टीयर पाकिस्तान चें कुतर कोरिया साउदी एरब की सैनी में लाकर ख़ळा कर दिया भारत को भी आयोग ने अपनी रिपोстра्ट में कहा है दिवारत में 2019 म के लिए पिस्तावित राश्टी रेजिस्टर धर्मांतर विरोधी कानूं और जम्मू और कस्मी तीस्तिती के बारे में विशिष्ट चिंताएं समलिप हैं राश्टी सरकार ने अपनी मजबूत संसदिय वगमत का उपयोग राश्टी इस्तर की नीतियों का निर्धारन करने के लिए किया है जो पूरे भारत में धार्मिक सुतनता का उलगन करती है विसेस रूप से मसल्वानों के लिए चिंताजनत है पैनल ने कहा है कि भारत को यह सेनी इसलिए पिदत की गई क्योंकि राश्टी और विविन्दरा सरकारों ने धार्मिक कल्ब संख्यकों के खिलाब उत्पीडन और हिंसा के राश्ट व्यापी अभियानों को जारी रखने की अनमति दी थी और उनके खिलाब इंसा करने और नपरत पहलाने और अपमानित करने के लिए प्रियोजन किये लेगा आयव ने यह भी अनुसंसा किये कि अमेरिकी सरकार अंतराष्टी धार्मिक सुथनता अधिनियम के तैस भारत के खिलाब कड़ी खारवाई करे इससे पिसासन से आहान किया गए कि बे भारतिये सरकारी एजेंसियों और धार्मिक सुथनता के गंबीर पूरलगन के लिए जिम्मेदार अधिकारियों को उन लोगों की संपत्ती को प्रीज करके और माना अधिकारों से सम्मदी बित्तिये और बीजा अधिकारेों के तैद सेटराज अमेर्का में उनकी पिरवेश पर रोक लगाने का हवाला देते हुए पितिवन लगाने पर U.S.C.I.R. 2020 की रिपोर्ट में ग्रह मंत्री अमिस्ताय का देश में बीडभाड की मामलों को रोकने के लिए परयाप्त कारवाही की रूम में नहीं लिया गया है और प्रवासियों को दीमक की रूम में संदर्वीत करने के लिए एक पिसिष्ट उले करती हैं दिसम्बर 2019 में U.N.C.I.R. ने अमेकी सरकाल से नागरिक्ता संसुदान अदिनियम पारित करने की नेडर पर सरी साय अमिसाय और अन्य प्रमुक नेतत के खिलाब पिती बंदों पर विचार करने के लिए भी कहा था बात करते हैं रेपोर्ट द्वारा नेरधिष्ट कारण पहला है आपका नागरिक संसुधन अदिनियम इस अदिनियम में नागरिकता अदिनियम 1925 में संसुधन करके आफगानिस्तान, बंगलादेश और पाकिस्तान के हिंदुओं, सेक्खों, बध्धों, जैनियों, पार्सियों और इसाईयों के अवेद प्रवासियों को भारतिय नागरिकता के लिए पातिता पिदान की गई है जिनों ने 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत में प्रवेश किया परन्तु अदिनियम में मुसल्मानों का उल्लेक नहीं था यह भी आपका नागरिकता संसुदन अधिनियम आया हुए था जिसमें क्या था अफगानिस्तान, बंगलादेश, पातिस्तान की हिंदूं, सिक्खों, बौध्दों, जैनियों और पार्सियों और इसाईयों की अवैद प्रवासियों को भारतिय नागरिकता के लिए पातिता पिदान की लिए, जिसमें आपका मुसल्म यानि की मुसल्मानों को कोई उल्लेक नहीं था फ्रे आपका नागरिकता नागरिकों के लिए पिस्तावित राष्टिये रजिस्टर है नारजी National Register of Citizens उन सभी भारतिये नागरिकों का एक रजिस्टर है जिनकी नागरिकता दिनियम 1955 के दोजार तीन के संसोदन द्वारा अनिवार है इसका उद्देश भारत के सभी कानूनी नागरिकों को दस्तावित देना जिससे अवैद प्रवासियों की पहचान की जा सके और उन्हें निर्वासित किया जा सके यह एसमराज के लिए लागू किया गया कुछ ब्यक्तियों का कहना है कि भारत सरकार की योजना 2021 में देश के बाकी हिस्सों में से लागू करने की है प्रयापका धर्मांतरन विरोधी कानून को इस आधार पर पिख्यापित किया जाता है कि जब जवरन या फिर पेरिद धर्मांतरन होते हैं और इसे रोकने की आवस्सक्ता होती है और भारत के पांच राच्चूं मद्ध पिदेश, चत्तिसगण, उड़िशा, गुजरात और हिमाचल पिदेश में पहले से ही इस तरह के कानून लागू है जम्मू और कस्मूईर के स्थिति धारा 370 में संसोधन के बाद जम्मू और कस्मूईर के बिसेश-पिसेशादिकार हटा दी गए वो साथी साथ इसकी राजनितिक सरचना भी बदल गई है प्रयापका भारत में धार्मिक सुतंता, भारत में आपकी धार्मिक सुतंता के प्रावधानों की बात करें, तो अनुच्छे आर्टीकल 25, अनुच्छे 25, इस भात के अनुच्छे प्रावधानों के दिन, सभी व्यक्ति समालोग से अंतरात्मा की सुतंता और धरम के का पिच करने के लिए सुतंत्रोप से अधिकारी हैं उन्हें अधिकार मिला हुआ है इस लेक में कुछ भी सारवजिनिक्स ब्यवस्था हैं डैतिक्ता और स्वास्त से संबंदी विशाओं पर विदी मौझूदा कानून के संचालन को प्रभावित नहीं करेड़ा या राज्य को कोई लिए निर्माण में से नहीं रोके ला है कि तूँए किसी भी आर्तिक वित्तिय राजनेति या पर अन्य धारवज में निर्पेच गत्ती भी नियों को भी निमित या सीमित करना जुद्धार्मिक अब्याज से जुड़ा हो सकता है तूबी सामाजी कल्याण और सुद्धा किरपाड तारन सिक्ष धर्म की अनिवार अभ्यास में सामिल माना जाएगा इस पश्टीकंड दुद्धिय सिक्षों जैन या बौत धर्म को मानने वाले व्यक्तियों के संदर्म में खंड खा में पयुक्ति हिंदू सब्र माना जाएगा प्रयापका अनिवार धार्मिक सर्वोच न्यालय की साथ न्याधिसों की खंड़पीट में उननीस सो चंवण में सीर रोर मठ मामली में धरम के अनिवारित्ता के सिध्धान को पिती पादित किया न्यालय ने माना कि धरम सब सभी धरमों और पिथाओं को एक धरम में अविन्य रोप से कवर करीगा किसी धरम की आवस्वत्ता और गैर आवस्वत्त पिताओं को निल्दारित करने का उत्तरदाइत न्यालय का होगा तो रहे आपका आर्टिकल 26 यानि की अनुचे 26 सार्वजनिक बेवस्था नैतिक्ता और स्वास्त के अधिन पितेग धरमिक संपदाय या उसके किसी भी बढ़क को अधिकार होगा धरमिक और धर्मार्थ उद्देशों के लिए संस्थानों की स्थापना और रफरकाओं धरम के मामलों में अपने मामलों का प्रबंदन करने के लिए चल और असल संपत्ति का स्वामित और अधिक्यान करने के लिए विधी के अमसार ऐसी संपत्ति का इसासन करने हो बात करते हैं रिपोर्ट की निशकर्स निशकर्स का बिलिशन विस लेसर यह जो इस रिपोर्ट के निशकर्स हैं उनका बिलिशन कहते हैं भारत ने इस कदम पर कड़ा विरो उध्ष किये सबी मुद्य भारती संसदियों प्विक्किरिया का पालन कर रहे हैं तथा भारती है संप्रभूद्धा की मानक हैं भारत में कई प्रावधाने जो धार्मिक सुतंता कोपिदर्सी करते हैं यह था अनुचे 14 15 16 25 26 29 30 तो था भारत में अल्ब संख्यकों हित्य अन्याय अन्य न्याय प्रयास भी किये गये हैं नागरिक्ता संसुदन अधिनियम या पर कस्मीरिक से अनुचे 370 अटाना भारत का अंत्रिक भिस है तथा जन्ता के अन्यों छेत्रों विकासितू किया गया है अमेर्की राश्पर्दी द्वारां भारत के इन कदमों को भारत का अंतिक में संदर्वी निर्वेक्षिता ना सिर्फ भारत की बेशिक स्टेक्टर में भी संबलेते हैं कि अब आप समझ सकते हैं कि चीन, पाकिस्तान, उत्तरकुरिया, या साउधी रब कि लाइन में भारत को खड़ा करना कितना पो रासा भी थे समझ रहे हैं उत्तर को लिया को और पाकिस्तान को किस तरह से दाहर मेत बहुत हो नावां को ऻिटे स्वॉक चाह जाता है पाकिस्तान में तो कहते हैं कि हिंदुों पर इतना फिया चर्कीया जाता है तो उसी लाइन में बारत को भी खड़ा कर दिया है तो चलिए ये था आपकर धार्मिक सुतंता से संबंदी फिरमुक पार्टिकर्म